नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल ब्लू टिक फैक्ट्स में देखिए ज़रूरी नहीं कि आपके काम हमेशा आपकी लापरवाही की वज़े से ही बिगडे कभी इसके लिए किस्मत और कभी कभी कोई दूसरा जिम्मेदार होता है मानते हैं ना इस बात को आज के हमारे वीडियो में हम कुछ ऐसे क्लिप्स आपको दिखाने वाले हैं जिन में बिगडे काम आपको हसाने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये मज़ेदार वीडियो जिसका नाम है Bad Day at Work Part 2 इसका Part 1 हम पहले ही बना चुके हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल ही जाएगा तो चलिए बिना कोई और देरी केश शुरू करते हैं आज का ये वीडियो नमबर वन शरारती दोस्त भला जैन से कहां रहने देते हैं ये देखिए कैसे इस शेफ ने दूसरे शेफ के पैर के नीचे अंडा रख दिया जिसकी वज़े से फिसल कर ये भाई साव ऐसे गिरे की सारा आटा ही इनके उपर गिर पड़ा और इनका हुलिया किसी सफेद भूत जैसा हो गया देखिए कैसे हसी मजाख के चकर में इन्होंने इस मिस्तरी का हथोड़ा चेंज कर दिया और जैसे ही इसने हथोड़ा इन टाइल्स को सेट करने के लिए मारा ये टाइल्स ही तूट गई बेचारा सोचता ही रह गया कि ये हुआ क्या देखिए इनसान चाहे अपने काम में कितना भी एक्सपर्ट क्यों ना हो लेकिन आपको इस तरह के नजारे देखने को मिल ही जाते हैं देखिए पाइप के पानी का प्रेशर इतना ज्यादा हो गया कि इन चार-चार फायर फाइटर्स से भी नहीं थमा और सब अपनी जान बचा कर भाग खड़े हुए अब इन भाई साहब को इस मुर्गी पर इतना गुसा रहा होगा इसका अंदाजा आप और हम दगा ही नहीं सकते सीमेंट से रोड को एकदम प्लेन करके ये जनाब हटे ही थे कि इस मुर्गे ने आकर सब कुछ हराब कर दिया और अब हटने का नाम भी नहीं ले रहा इस वरकर की हालत देखकर आपको तरस से ज्यादा हसी आने वाली है कैसे बेचारा एक एक ट्रॉली को पकड़ने के लिए इधर से उधर दौर लगा रहा है और ट्रॉली आप पार्किंग में खड़ी गाडियों से टकराए जा रही है पता नहीं ये भाई साहब छट पर क्या करने जा रहे थे लेकिन ये क्या इनकी सीड़ी तो ऐसी फिसली की इनके हाथ पाव ही तूट गए होंगे नमबर सेवन देखिए मैडम जी किस तरह से कुरसी को पीछे खिसकाने के चकर में धढ़ाम से गिरी है मैडम जी फोन पर बात कम किया कीजिए नहीं तो ऐसा ही होगा नमबर एट भगवान जाने ये मैडम इस टेबल पर इस तरीके सचड़कर आखिर क्या ही ढूणने की कोशिश कर रही थी जैसे हिनोंने कुरसी से पैर हटा कर टेबल पर रखना चाहा इनका बैलनस बिगड़ गया और देखिये कैसे धड़ाम से मैडम फ्लोर पर गिर पड़ी नमबर नाइन कोई इस ड्राइवर से पूछ कर देखो कि भाई गाड़ी के उपर इतनी भारी लकड़िया रखने का आइडिया तुम्हें किस मूर्ख ने दे दिया था रोड़ पर चड़ाई आते ही एक जटके के साथ सारी लकड़िया पलट गई और गाड़ी आगे निकल गई बहुत वर शुक्र मनाईए कि कोई बुरा हाथसा होने से बच गया देखे इस क्लिप में ये गाड़ी वाला इस ट्रक वाले को डंडा दिखा कर डराने की कोशिश कर रहा है मगर जब इस ट्रक वाले को उस्सा आ गया तो देखे उसने कैसे उसकी गाड़ी का कच्छू मर बना डाला और इतने पर भी जब ट्रक वाले का मन नहीं भरा तो देखिए उसने कैसे बिजली का खंबा भी तोड़ दिया गर बैठे खाना मंगवाने की आदत लोगों में काफी ज्यादा पड़ गई है और यही बज़े है कि फूट डिलिवरी करने वालों की कमपनीज में फास्ट डिलिवरी करने की होड सी लगी हुई है और इसी के चक्कर में ये बेचारा डिलिवरी बॉई इससे ठकरा कर सड़क पर ही गिर गया आजकल बड़ी बड़ी मशीनों से काम किये बिना कोई भी काम पूरा नहीं होता लेकिन अगर यही मशीन किसी वज़े से गिर जाए तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है देखिए कैसे इस बड़े से पानी वाले जहाज ने इन वरकर्स की सारी मेहनत पर पानी फेर दिया नमबर थर्टीन क्रीन ड्राइवर ने जान बूच कर ऐसा किया या गलती से ऐसा हुआ वो तो भागवान ही जाने लेकिन इनके चक्कर में इस गाड़ी वाले का जो सत्यानाश हुआ उसकी भरपाई तो होने से रही गाड़ी का आगे का हिस्सा तो बिलकुल ही तूट गया जो ठीक होने की हालत में तो नहीं लग रहा है नमबर 14 ये क्लिप देखने के बाद तो हम यकीनन ये कह सकते हैं कि ये ड्राइवर अभी नया नया ही काम पर लगा है तभी तो पहले ही दिन ये हाल हो गया सारा का सारा सामान एक ही जटके में नीचे गिर गया नमबर 15 ये मैडम फोन के स्क्रीन गार्ट के बारे में बता रही है जिसके लगाने के बाद इस फोन की स्क्रीन टूट नहीं सकती लेकिन जैसे ही मैडम ने इस पर इस टूल से मारा इसकी स्क्रीन तो चकना चूरो हो गई भई ये तो कितना बड़ा धोका हो गया नमबर सिक्स्टीन जे अंकल गार्डन की सफाई करते-करते ये भी भूल गए कि पीछे गड़ा है और ये भूलने का नतीजा ये हुआ कि ये मशीन के साथ साथ खुद भी गड़े में जा गिरे नमबर सेवंटीन मकैनिक साथ ने बड़े ही स्टाइल के साथ गाड़ी के पेच सेट किये और जैसे ही वो आगे बड़े गाड़ी का पिछला पाया उनके माते से जा टकराया नमबर एटीन कहना गलत नहीं होगा कि इन भाई साथ ने मेंज को जमीन पर लेटाने के लिए पूरी साथानी बरतने की कोशिश की थी लेकिन एंटाइम पर इस पर लगा शीशा चकना चूर हो गया और ये सोसते ही रह गए कि आखिर ये हुआ क्यों अकसर ऐसा होता है कि इनसान कितना भी दिमाग क्यों न लगा ले उसे समझ नहीं आता कि आखिर हो गया रहा है और ये क्लिप ऐसी ही एक पहली है देखिए ये दोनों वरकर्स क्या कर रहे हैं एक वरकर नीचे से मिट्टी को ट्रॉली में भैंक रहा है और दूसरे वाला ट्रॉली पर खड़ा होका ट्रॉली से मिट्टी निकाल कर वापस नीचे डाल रहा है ये कान सा काम है भाई आपको कुछ समाजा है क्या दोस्तो देखिए दोस्तो जल्दबाजी में किये गए काम अकसर बिगड़ते ही हैं आप इस वरकर को न जाने कहां जाने की जल्दी थी कि ये उसेन बोल्ट की तरह भाग रहा था और तभी पानी में इसका पैर ऐसा फिसला कि ये सब के सामने ओंधे मोह गिर बड़ा तो दोस्तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा हम मिलेंगे आप से अगले वीडियो में एक नए और मज़ेदार टॉपिक के साथ तब तक यूही हसते रहिये और मुस्कुराते रहिये और हाँ हमारे च आवश्य करें